अहस सरुकार जी हाँ चार मई और ग्यारा मई को निकाय चनाओ के लिए जो जनता है वो अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेगी जुसके नतीजे तेरा मई को आएंगे लेकिन इसी बीच प्राइम टीवी की टीम भी लगतार हर एक वार्ड में पहुँच रही है हर एक वार्ड की परताल कर रही है इस दौरान जब हमारी टीम बहराइट पहुची तो वहां हमारी मुलाकात वार्ड नमबर 18 से बीजेबी प्रत्याशी गुलाम अलिपूर से हुई इस दौरान उनके प्रतनिधी भी हमसे मुखातिव होए आकर्श जैसवाल और मदन गोपाल गुपता ये समाद सेवी भी है साथ ये बीजेबी प्रत्याशी के प्रतनिधी भी है इस दौरान हमारी इन सभी से मुलाकात हुई और अगर आपको हम गुलाम अलिपूरा जो की बीजेपी से प्रत्याशी है उनके बारे में बताएं तो इनको लगातार जनता का भरपूर समर्थन मिल रहा है वही मले अनुपमा जैसवाल भी अब गुलाम अलिपूरा के समर्थन ने उतर गई है प्रत्याशी जोती प्रकाश को लगातार जनता का समर्थन मिल रहा है लोग तो जोती जैस्वाल की तस्वीरे भी हम आप तक पहुचवा रहे हैं लेकिन जब हमारी टीम बहराईच पहुची यानि कि जब हमारी जो पूरी सायोग्यों की टीम है जब बहराईच पहुची तो वहां हमारी मुलाकात जोती जैस्वाल के प्रतने दी आकश जैस्वाल से हु मदन गोपाल गुपता के साथ ही जोती जैस्वाल के प्रतनिधी मदन गोपाल गुपता से भी लगातार हमारी मुलाकात हुई है आपको बता दे कि वॉर्ड नमबर 18 वो अपनी दावेदारी को पेश कर रही है और भाजपा ने इनको चुनावी मैदान में उतारा है तो जोती जैस्वाल प्रत्याशी हजोचनावी मैदान में उतरी है तो इस दौरान उनके प्रतनिधी आकर जैस्वाल और साथ साथ मदन गोपाल गुपता जोकी समात सेवी भी है साथ इसाथ जोती जैस्वाल के प्रतनिधी भी है तो हमारे साथ ये प्राइम टीवी पर सीधे जुड़े है पहले तो मैं आप दोनों का प्राइम टीवी पर बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आकर जैस्वाल जी इस बार भाजपा ने आपकी पत्नी पर दाविदारी पेश की है और आप लगातार जनता के बीच जा रहे हैं तो कौन-कौन से मुद्दे है जिसको लेकर आप जनता का समर्थन मांगने का प्यास कर रहे हैं जी जैस्वाथ है जिसके दौरा कोई काम यहां नहीं कराया लिया है नालियां गुलामलीपुरा की पूरी ब्लॉक्त तवके पूरी खराब है जली में आप जले जाएए आपको गड़े ही गड़े में जर आएँगे तबहा सब के दौरा कोई भी काम यहां पर तराया नहीं गया है और जनता को आई दिन परेशानी आउठानी पर रहे हैं आज भी सुबह यहां रामघाट मंदिर हमारे हां मसूर है रामघाट मंदिर के बगर उसे नाला गया है जिसमें पानी जानी नहीं पाता है जिसके लिए हम लोगोंने नेगरपाल का यह उप साफ सपास हम लोग दे और वहां पे मगाया गया तो उसमें उन्होंने प्रेशर से भी किया लेकिन नहीं कोई है मदन जी लगातार आप बतौर समात सेवी के रूप में काम करते हैं तो जाहिर सी बात है कि जनता से आप जादा तर संपर्क में रहते होंगे तो आपके हिसाब से ऐसे कौन से काम है जो अबी तक हो जाने चाहिए थे लेकिन नहीं हो पाए हम सभी जनता वाती है महले में रहते हैं और वहां पर साथ सफाई नहीं होती है चार-चार मैंने हो जाते हैं कोई जारू लगाने वाला आदमी नहीं आता है के लिए करना पूंध कि बहुत प्रयास करना पड़ता है इस तरीके से परेसाद में हैं नाजिया भ़ी रहती है आने-जाने वालों को दिक्कत होती है कोई बच्चा गिर जाता है उसमें किसी की गाड़ी नहीं पास हो पाती है इस तरीके की तपाप समस्क्राइन नहीं जा रहे हैं कई बार अपकी पीशन हमने खुल टिक करके दिया है लेकिन उसके बावदूर भी नगरपाई का इसके कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं हमारे व लोगों की समस्क्राइब को जूर पर इसे बेश का समाज का और उप्तरपरदेश का समस्क्राइब का समाजना हो सके और नोग जी जैसे की अभी काफी सारे तमाम मुद्दे बताए गए मदन जी द्वारा की पानी की व्यवस्ताइं सुचारू रूप से नहीं है जो सड़क है वहां कि समस्याओं को काफी हद तक परिशानी होती है तो आप उन सभी समस्याओं से लोग चुटकारा पा सके इसके लिए अगर जनता का समर्थन मिलता है तो आप किस तरीके से काम कराएंगे पूरी तरीके से साथ निवाया जाएगा और इसमीं जी जी एक सर हमने दिखा है कि जो चुनाव है उसमें जादा तरभी जो संक्याओं वा पूर्शोक की होती है चुनाव पूरुशी लड़ते हैं और साथ साथ विधान सभा हो चाहे लोग सभा हो इन दोनों ही सद्दों में पूरुश जादा तर संख्या में मौजूद रहते हैं ऐसे में आप महिला प्रत्याशी को आपका पूर्ण समर्थन मिल रहा है इसको कैसे देखते हैं आप मैं अपरत्यासी का जो वंदन आया है वो तो सब्सक्राइब इस वार्ट से पक्रत्यासी उखेगी इसके वो फिवी हैं और उनके जो शाहतने हैं आकर्स भी वो उनका पूरा समख्तन दे रहे हैं हम लोग उनको चाहिते हैं कि उस तरीमें से काम करें और हमें विश्वास है मदन जी आप एक भाजपा की प्रत्याशी को अपना समर्थन पूर्ण रूप से दे रहे हैं लेकिन साथी साथ आप एक समात सेवी भी हैं तो क्या आपको लगता है कि वाकई में जो भाजपा है उसने जनता के लिए काम किया है या जो नीतियां जो योजनाई लोगों के ल प्रतिनिदी चुनावी मैदान में उत्री हैं तो लगतार जनता का तो उन्हें समर्थन मिल रहे हैं तो है लेकिन आखिर भाजपा की ऐसे कौन सी बात थी जो आपको इतनी रास आ गई कि आपने अपनी प्रतिनिदी को चुनावी मैदान में उतारा आपके जनता पार्टी बिस्टी सब्सक्राइब पार्टी है और अगर हम चुनाव रगए और अगर हम चुनाव चिनेंगे तो सरकार हमारी है तो अगर हमारी पार्टी का आकरज ये भी अपने जिक्री किया कि लगतार आपको समर्थन में मिल रहा है और अगर जंटा का पूर्ण समर्थन अगर नतीजों में भी आपको मिल जाता है तो आप जंटा के विकास के लिए काम करेंगे लेकिन जो केंद्र और सरकार की तरफ से राज सरकार की तरफ से जो योजनाय चलाई जा रही है इसको आप आम जनता तक कैसे पहुचाएंगे? लेकिन जो को जिलाया पगयर अप्पत्र खार रहते हैं तो जो के तरफ से जोटी जोटी जास्वाल के प्रतनिदी हैं उनके तोर पर पेश हुए है तो जोती जी के हिसाब से कौन कौन सी समस्याई है जिस पर वो सबसे पहले काम करेंगे अगर वो चुनाओ जीट जाती है अगर जी जैसे कि आप जिक्र किया आपने कि अगर जनता का पूंड समय थन आपको प्राफ्त हो जाता है तो आप कही न कही जनता के लिए हर एक वक्त हर एक समय मौझूद रहेंगे लेकिन अमूमन हमने ये देखा है कि जब जनता का समर्थन में जाता है तो जो उनके जन पतन लिदी है वो उनके बीच पहुंचते भी नहीं है तो आप इस चीज़ को लेकर लोगों को कैसे विश वाज दिला रहे हैं कि नहीं आप जनता के लिए हैं और आप हर समय जनता के बीच पहुंचेंगे और हर एक वक्त जनता के लिए मौझूद रहेंगे जनता के बीच पहुंचेंगे जनता के लिए हमेशा तदेव चाहे रात में हो चाहे दिन में हमेशा ख़ड़े लिए और पद मिलने के बाद तो जनता काम और पर धवाके थे उन लोग कर नहीं है उसमें कोई शक्षी है ठीक है आकर जी जोती जी चुनाव लड़ रही है जाहिर सी बात है कि उनको जनता का समर्थन मिल रहा होगा और चुनाव आप काफी नजदीक भी है तो ऐसे में जोती जी का ये पहला चुनाव है या इससे पहले भी वो कोई जबने कि क्या हम इक सिल भी ढॉइ ठीक कर था समरे की दो दूसाथ समें कंपा था है जोती जी को मैंना क्या है कि जोती जी यहा से चुनाव लज़ेगी अगर जीती जन्ता में हमको एक आशनवाद देती है तो मुलावली पुरा को जैसा कि अभी मैंने आप सब्सक्राइब बताया कि 2400 वार्ट में सब्सक्राइब होगा तुम्हों भुडाने कुछ भाजपा की तरफ से जोती जी को प्रत्याशी घुशित क्या गया है और जाहिर सी बात है कि तमाम और भी दल होंगे जिसके प्रत्याशी चुनावी मैदान में उत्रे होंगे तो क्या आपको लगता है कि कोई प्रत्याशी ऐसा है जो चुनावी मैदान में आपके लिए चैलेंज बन सकता है लेकिर वो जीत के दावेदारी के ठोक रहे होंगे उनके इसाब से उन्हो कि यह लेकिन होनी है वो हम लोगों की होगी क्यूंकि हम दस साथ में पहिसान और उस समस्या को समाधान करने के लिए मैंने कि लोगों के समध में हम उत्रे हुए है और हमें उम्मीद और विस्वान से पुड़ा समधन देंगे ठीक है आकर जी अब ऐसे में चुनाव की तारीखें काफी नजदीक है लेकिन प्रशार जोरो शोरो पर होगा तो प्रैम टीवी के माध्यम से आप जनता से क्या कुछ अपील करेंगे जनता से में यही अपील करूगा जिसे अब लोगों को चुनाव जिताते थे इसलिए में अबीद है अब की आजपा को पोड़ देंगे अब करें एक इपिगा पोड़ जिसे हम लोग चुनाव जीत कर जनता की समस्याओं का जिनान देंगे ठीक है मादन जी अब आप भी अपनी जनता से क्या कुछ अपील करेंगे चुनाव से फेले जिसे में अब तो भूच्पा से क्रत्याशी जूती अपनी दावधारी पेश्क करेंगे नहीं हो जिनको लगातार जंता का जनाधार पी मिल रहा है तो वहीच अब हमारी टीम बहराइच पोची तो वहाँ तमाम पार्टियों के प्रतनिधी ओसे मुलकात हुए जोरान हमारे साथ प्रत्याशी जोतिक के प्रतनिधी के तौर पर समात्सेवी और भी कई लोग पूरे यूपी में पेश करेंगे तो नगर संग्राम के हमारी खास पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेंगे प्राइम टीवी